बच्चों, आज हम गणित विषय से कक्षा बारह के लिए संबंध एवं फलन पर बातचीत करेंगे। आपने कक्षा ग्यारह में संबंध एवं फलन, प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर आदि की अवधारणाओं का विभिन्न प्रकार के वास्तविक मानीय फलनों और उनके आलेखों सहित परिचय कराया जा चुका है। गणित में शब्द संबंध की संकल्पना को इस अर्थ से लिया गया है जिसके अनुसार दो वस्तुएँ परस्पर संबंधित होती हैं यदि उनके बीच एक अभिज्ञेय कड़ी हो। इस अध्याय में हम विभिन्न प्रकार के संबंधों एवं फलनों फलनों के संयोजन, व्युत्क्रमणीय फलनों और द्वि आधारित संक्रियाओं का अध्ययन करेंगे। संबंधों के प्रकार। हमें ज्ञात है कि किसी समुच्चय ए में संबंध ए क्रॉस ए का एक उपसमुच्चय होता है, अतः रिक्त समुच्चय जो उपसमुच्चय है ए क्रॉस ए का तथा ए क्रॉस ए स्वयं दो अंत्य संबंध हैं। यह दोनों अंत्य संबंध हमें निम्नलिखित परिभाषाओं के ओर प्रेरित करते हैं। परिभाषा एक, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक रिक्त संबंध कहलाता है यदि ए का कोई अवयव ए के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, अर्थात आर बराबर है फाई। फाई एक उपसमुच्चय है ए क्रॉस ए का। परिभाषा दो, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक सार्वत्रिक संबंध कहलाता है यदि ए का प्रत्येक अवयव ए की सभी अवयवों से संबंधित है, अर्थात आर बराबर ए क्रॉस ए। रिक्त संबंध तथा सार्वत्रिक संबंध को कभी-कभी तुच्छ संबंध भी कहते हैं। अब हम इसके लिए एक उदाहरण करेंगे। उदाहरण एक, मान लीजिए कि ए किसी बालकों के स्कूल के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय है। दर्शाइए कि समुच्चय आर बराबर क्रमित युग्म ए बी, जबकि ए बी की बहन है, द्वारा प्रदत्त संबंध एक रिक्त संबंध है तथा आर डैश क्रमित युग्म ए बी, जबकि ए तथा बी की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम है, द्वारा प्रदत्त संबंध एक सार्वत्रिक संबंध है। प्रश्न अनुसार क्योंकि स्कूल बालकों का है, अतएव स्कूल का कोई भी विद्यार्थी स्कूल के किसी भी विद्यार्थी की बहन नहीं हो सकता, अतः संबंध आर जो है वो फाई के बराबर होगा, जिससे प्रदर्शित होता है कि आर रिक्त संबंध है। भाग दो, क्योंकि विद्यार्थियों की ऊंचाइयों का अंतर तीन मीटर से कम होना चाहिए। इससे प्रकट होता है कि संबंध आर बराबर है ए क्रॉस ए एक सार्वत्रिक संबंध है। टिप्पणी, कक्षा ग्यारह में आप सीख चुके हैं किसी संबंध को दो प्रकार से निरूपित किया जा सकता है। नंबर एक, रोस्टर या सारणीबद्ध रूप। नंबर दो, समुच्चय निर्माण रूप। तुल्यता संबंध। तुल्यता संबंध को ज्ञात करने के लिए हमें तीन अवधारणाओं की आवश्यकता पड़ती है, जिन पर हम बातचीत करेंगे। नंबर एक, स्वतुल्य। नंबर दो, सममित। नंबर तीन, संक्रामक। इन तीनों की परिभाषाएँ समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य कहलाता है। यदि प्रत्येक अवयव ए संबंधित ए के लिए क्रमित युग्म ए ए संबंधित आर हो। नंबर दो, सममित कहलाता है यदि समस्त अवयव ए एक एक दो, ए एक ए दो संबंधित ए के लिए क्रमित युग्म ए एक ए दो संबंधित आर से ए दो ए एक संबंधित आर प्राप्त हो। नंबर तीन, संक्रामक कहलाता है यदि समस्त अवयव ए एक ए दो ए तीन संबंधित ए के लिए ए एक ए दो संबंधित आर तथा ए दो ए तीन संबंधित आर से ए एक ए तीन संबंधित आर प्राप्त हो। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कोई भी संबंध तो तुल्यता संबंध कहलाता है यदि आर स्वतुल्य है, सममित है तथा संक्रामक है। उदाहरण, मान लीजिए कि टी किसी समतल में स्थित समस्त त्रिभुजों का एक समुच्चय है। समुच्चय टी में संबंध आर बराबर है टी एक टी दो, जिससे टी एक टी दो के सर्वांगसम है। एक संबंध परिभाषित किया गया है। सिद्ध कीजिए कि आर एक तुल्यता संबंध है, क्योंकि प्रत्येक त्रिभुज स्वयं के सर्वांगसम होती है, इसलिए आर स्वतुल्य है। पुनः टी एक टी दो संबंधित आर, इससे हमें प्राप्त होता है कि टी एक टी दो के सर्वांगसम है। इससे हमें प्राप्त होता है कि टी दो टी एक के सर्वांगसम है। इससे हमें प्राप्त होता है कि टी दो टी एक संबंधित आर, अतः आर सममित है।
इसके अतिरिक्त टी एक टी दो टी दो टी तीन संबंधित आर, इसका अर्थ है कि त्रिभुज टी एक सर्वांगसम है त्रिभुज टी दो के, त्रिभुज टी दो सर्वांगसम है त्रिभुज टी तीन के। तो इससे हमें प्राप्त होता है कि टी एक टी तीन संबंधित आर, अतः संबंध आर संक्रामक है। हमारी तीनों ही स्थितियां स्वतुल्य की, सममित की और संक्रामक की यहाँ पूरी होती हैं, अतः आर एक तुल्यता संबंध है। अगला उदाहरण, सिद्ध कीजिए कि समुच्चय एक दो तीन में संबंध आर बराबर है क्रमित युग्म एक एक दो दो तीन तीन एक दो दो तीन द्वारा प्रदत्त संबंध स्वतुल्य है, परंतु न तो सममित है और न संक्रामक है। हमें दिया हुआ है इसमें क्रमित युग्म एक एक दो दो तीन तीन, तो ये आर जो है स्वतुल्य है। इसी प्रकार आर सममित नहीं है क्योंकि एक दो संबंधित है आर से, परंतु दो एक हमारे समुच्चय में यहाँ एक एक दो दो तीन तीन एक दो दो तीन है, परंतु दो एक नहीं है, इसलिए ये इससे संबंधित नहीं है। इसलिए हम कह सकते हैं कि आर यहाँ सममित नहीं है। इसी प्रकार आर संक्रामक नहीं है क्योंकि एक दो संबंधित आर तथा दो तीन संबंधित आर, परंतु एक तीन आर से संबंधित नहीं है, क्योंकि हमारे समुच्चय में एक एक दो दो तीन तीन एक दो दो तीन है, परंतु एक तीन नहीं है, अतः आर संक्रामक नहीं है। अतः हम कह सकते हैं कि संबंध आर स्वतुल्य तो है, परंतु न तो सममित है और न ही संक्रामक है। अगला उदाहरण देखिए, मान लीजिए कि समुच्चय ए बराबर है एक दो तीन चार पाँच छः सात में संबंध आर बराबर है ए बी, जबकि ए तथा बी दोनों ही या तो विषम हैं या सम हैं द्वारा परिभाषित एक संबंध है। सिद्ध कीजिए कि आर एक तुल्यता संबंध है। साथ ही सिद्ध कीजिए कि उपसमुच्चय एक तीन पाँच सात के सभी अवयव एक दूसरे से संबंधित हैं और उपसमुच्चय दो चार छः के सभी अवयव एक दूसरे से संबंधित हैं, परंतु उपसमुच्चय एक तीन पाँच सात का कोई भी अवयव उपसमुच्चय दो चार छः के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है। यहाँ हम देखते हैं ए का प्रदत्त कोई अवयव या तो विषम है या सम है, अतएव ए ए संबंधित आर. ए ए मीन का अर्थ है कि या तो वे दोनों सम हैं या वे दोनों विषम हैं, इसलिए वे दोनों आर से संबंधित हैं। इसके अतिरिक्त ए बी संबंधित आर, इससे हमें प्राप्त होता है ए तथा बी दोनों ही या तो विषम हैं या सम हैं, इससे हमें प्राप्त होता है बी ए संबंधित आर. इसी प्रकार ए बी संबंधित आर तथा बी सी संबंधित आर, इससे हमें प्राप्त होता है अवयव ए बी सी सभी या तो विषम हैं या सम हैं, इससे हमें प्राप्त होता है ए सी संबंधित आर. अतः हमारी तीनों ही अवस्थाएं यहाँ पूरी होती हैं, अतः आर एक तुल्यता संबंध है। पुनः एक तीन पाँच सात के सभी अवयव एक दूसरे से संबंधित हैं क्योंकि इस उपसमुच्चय के सभी अवयव विषम हैं। इसी प्रकार दो चार छः के सभी अवयव परस्पर संबंधित हैं क्योंकि ये सभी सम हैं। साथ ही उपसमुच्चय एक तीन पाँच सात का कोई भी अवयव समुच्चय दो चार छः से संबंधित नहीं है क्योंकि एक तीन पाँच सात विषम संख्याओं का समुच्चय है और दो चार छः जो हमारा है सम संख्याओं का समुच्चय है। अतः एक तीन पाँच सात समुच्चय और दूसरा समुच्चय दो चार छः परस्पर संबंधित नहीं है। अगला उदाहरण, सिद्ध कीजिए कि पूर्णांकों के समुच्चय Z में आर बराबर है क्रमित युग्म ए बी, जबकि संख्या दो ए घटा बी को विभाजित करती है, द्वारा प्रदत्त संबंध एक तुल्यता संबंध है। यहाँ हम देखते हैं आर स्वतुल्य है क्योंकि समस्त अवयव ए संबंधित है जेड से के लिए दो ए घटा ए को विभाजित करता है, अतः ए ए संबंधित आर. पुनः यदि ए बी संबंधित आर तो दो ए घटा बी को विभाजित करता है, अतएव बी घटा ए को भी दो विभाजित करता है, अतः बी ए संबंधित आर, जिससे सिद्ध होता है कि आर सममित है। इसी प्रकार यदि ए बी संबंधित आर तथा बी सी संबंधित आर, तो ए घटा बी तथा बी घटा सी संख्या दो से भाज्य हैं। अब ए घटा सी बराबर है ए घटा बी जमा बी घटा सी, क्योंकि ये घटा का भी और ये जमा का भी ए घटा सी सम है, अतः ए घटा सी भी दो से भाज्य है। इससे सिद्ध होता है कि आर संक्रामक है, अतः समुच्चय जेड में आर एक तुल्यता संबंध है। अगला उदाहरण, सिद्ध कीजिए कि संबंध आर में आर बराबर है क्रमित युग्म ए बी, जबकि ए छोटा है या बराबर है बी द्वारा परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य तथा संक्रामक है किंतु सममित नहीं है। यहाँ हम देखते हैं आर बराबर है ए बी और ए छोटा है या बराबर है बी के। यहाँ ए ए संबंधित आर, क्योंकि स्वयं कोई भी चीज़ अपने आप बराबर होती है तो इसलिए ए ए संबंधित आर, अतः आर स्वतुल्य है। अब दो चार संबंधित आर, क्योंकि दो छोटा है चार से, किंतु चार दो संबंधित नहीं है आर से, क्योंकि हमारी परिभाषा है कि ए छोटा है या बराबर है बी के, परंतु यहाँ ये चीज़ नहीं है, इसलिए आर सममित नहीं है। पुनः माना ए बी बी सी दो क्रमित युग्म संबंधित आर, तब ए छोटा है या बराबर है बी के तथा बी छोटा है या बराबर है सी के, इससे हमें प्राप्त होता है कि ए छोटा है या बराबर है सी के, अतः क्रमित युग्म ए सी संबंधित है आर से, इसलिए आर संक्रामक है। अतः हम कह सकते हैं आर स्वतुल्य है, संक्रामक है, किंतु सममित नहीं है। अब हम एक और उदाहरण देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि किसी कॉलेज के पुस्तकालय की समस्त पुस्तकों के समुच्चय ए में आर बराबर है एक्स वाई, जबकि एक्स तथा वाई में पेजों की संख्या समान है, द्वारा प्रदत्त एक संबंध आर एक तुल्यता संबंध है। यहाँ हम देखते हैं ए किसी कॉलेज के पुस्तकालय की समस्त पुस्तकों का समुच्चय है, अतः आर बराबर एक्स वाई, जबकि एक्स तथा वाई में पेजों की संख्या समान है। यहाँ आर स्वतुल्य है, अर्थात एक्स एक्स संबंधित आर, क्योंकि एक्स तथा एक्स में पुस्तकों में पेजों की संख्या समान है। पुनः माना एक्स वाई संबंधित आर, इससे हमें प्राप्त होता है एक्स तथा वाई में पेजों की संख्या समान है। इससे हमें प्राप्त होता है वाई तथा एक्स में पेजों की संख्या समान है। अतः वाई एक्स संबंधित आर, इसलिए आर सममित है। पुनः माना एक्स वाई संबंधित आर तथा वाई जेड संबंधित आर, यानी एक्स और वाई में पुस्तकों की संख्या समान है, वाई और जेड पेजों की संख्या समान है। अतः एक्स जेड संबंधित आर, इसलिए आर संक्रामक है। यहाँ हमारी तीनों अवस्थाएं पूरी होती हैं, अतः संबंध आर एक तुल्यता संबंध है। स्वयं करें। अब आपके लिए मान लीजिए कि समुच्चय एक दो तीन चार में आर बराबर है क्रमित युग्म एक दो, दो दो, चार चार, एक तीन, तीन तीन, तीन दो द्वारा परिभाषित संबंध आर है। निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए। ए आर स्वतुल्य है तथा सममित है किंतु संक्रामक नहीं है। बी आर स्वतुल्य तथा संक्रामक है किंतु सममित नहीं है। सी आर सममित तथा संक्रामक है किंतु स्वतुल्य नहीं है। डी आर एक तुल्यता संबंध है। आप देखेंगे सबसे पहले तीनों जो हमारी अवधारणाएं हैं उनको लागू करेंगे, सममित, संक्रामक, तुल्यता, और उसके बाद आप इनके उत्तर देंगे। अब अगला प्रश्न, मान लीजिए कि समुच्चय अन में आर बराबर है क्रमित युग्म ए बी, जबकि ए बराबर है बी घटा दो और बी बड़ा है छः से द्वारा प्रदत्त संबंध आर है। निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए। अब ए दो चार संबंधित है आर से, बी तीन आठ संबंधित आर, सी छः आठ संबंधित आर, डी आठ सात संबंधित आर. यहाँ हमें दो शर्तें दी हुई हैं, ए बराबर है बी घटा दो और बी बड़ा है छः से। इन दो शर्तों के आधार पर हमें सही क्रमित युग्म का चुनाव करना है जो आर से संबंधित है।
इस पाठ में हमने क्या सीखा, इसके बारे में हम संक्षेप में जानेंगे। नंबर एक, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक रिक्त संबंध कहलाता है यदि ए का कोई भी अवयव ए के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, अर्थात आर बराबर है ए क्रॉस ए। नंबर दो, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक सार्वत्रिक संबंध कहलाता है यदि ए का प्रत्येक अवयव ए के सभी अवयवों से संबंधित है, अर्थात आर बराबर है ए क्रॉस ए। रिक्त संबंध तथा सार्वत्रिक संबंध को कभी-कभी तुच्छ संबंध भी कहते हैं। नंबर तीन, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य कहलाता है यदि एक, यदि प्रत्येक ए के लिए ए ए संबंधित आर हो। सममित कहलाता है यदि समस्त अवयव ए एक ए दो संबंधित ए के लिए ए एक ए दो संबंधित आर से ए दो ए एक संबंधित आर प्राप्त हो। संक्रामक कहलाता है यदि समस्त ए एक ए दो ए तीन के लिए ए एक ए दो संबंधित आर तथा ए दो ए तीन संबंधित आर से ए एक ए तीन संबंधित आर प्राप्त हो। नंबर चार, समुच्चय ए पर परिभाषित संबंध आर एक सार्वत्रिक संबंध कहलाता है यदि ए का प्रत्येक अवयव ए के सभी अवयवों से संबंधित है, अर्थात आर बराबर है ए क्रॉस ए। नंबर पाँच, रिक्त संबंध तथा सार्वत्रिक संबंध को कभी-कभी तुच्छ संबंध भी कहते हैं। आशा है ये पाठ आपकी समझ में आया होगा। मैं यह भी आशा करता हूँ कि आप इसको घर पर अच्छी तरह से दोहराएंगे। अगले पाठ में हम संबंधों के प्रकार पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।